नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका S S C learning point by Singh sir. आज हम करेंगे सिलेक्शन पोस्ट का जो फेज टेन का पेपर हुआ था उसका चार अगस्त shift टू यानी ग्रेजुएट लेवल के सवाल करेंगे। ठीक है, पांच पेपर हम कर चुके हैं, एक पेपर आज बचा हुआ है वो आज कंप्लीट कर लेंगे। बाकी आप और किसी पेपर के चक्कर में ना पड़े। रीज़न क्या है कि देखो ये जो पेपर हुए हैं ना, ये नए सवाल आए हुए हैं, मतलब नए पैटर्न में जो कुछ भी होगा उसमें आया होगा लेटेस्ट। तो सी पी ओ आपका जो सी जी एल है, ये सब आने वाले सवाल मतलब आने वाले पेपरों में ये सब काम में आएंगे। ठीक है, बाकी इनके जो इन्हीं के पेपर हुए हैं उनको भी सोल्यूशन करवा देंगे, ऐसी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन इतनी जल्दी नहीं हो सकता कुछ भी कि एकदम से चाहो कि ये करवा दे वो करवा दे, कि नहीं हो सकता। चलिए फिर स्टार्ट करते हैं बिना देरी किए हुए। ए एक कार्य को अठारह दिनों में पूरा कर सकता है, बी उसी कार्य को बत्तीस दिनों में पूरा कर सकता है। वे एक साथ काम करना शुरू करते हैं, लेकिन बी केवल आठ दिनों के लिए काम करता है, उसके बाद कार्य ए द्वारा पूरा किया जाता है। यदि कार्य पूरा होने के बाद उन्हें अठासी सौ मिलते हैं तो ए का हिस्सा कितना है? देखो ए कर रहा है अठारह दिन में, बी कर रहा है बत्तीस दिन में। एल सी एम लेंगे, इसको क्या ले सकते हैं, नौ गुणे दो को लिख सकते हैं सोलह गुणे दो, तो दो गुणे नौ गुणे सोलह, ये एल सी एम हो गया। इसकी इफिशियंसी सोलह आ गई, इसकी कितनी आ गई नौ। तो देखो टोटल काम कितना हो गया, सोलह ने में एक सौ चवालीस दूनी दो सौ अट्ठासी। अब यहाँ देखो बी ने कितना काम किया, आठ दिन काम किया, यानी बहत्तर काम किया किसने, बी ने। तो ए ने कितना काम किया, आठ से दो गया छः, आठ से सात गया एक बचा दो बचा, यानी कि ए ने काम किया दो सौ सोलह, बी ने काम किया बहत्तर, तो इनका रेशियो एक अनुपात तीन हो गया। तो तीन एक चार की वैल्यू दी थी अट्ठासी सौ, जो कि कितना थी बाईस सौ गुना थी। तीन की वैल्यू निकालनी थी बाईस थी, छियासठ सौ आंसर आ गया। अगला सवाल देखो, तृतीय अनुपात निकालना है, दूसरे नंबर का स्क्वायर कर दो बटे फर्स्ट नंबर कर दो। ये बहुत बार फार्मूला बता चुका हूँ। तीन अट्ठे चौबीस यानी कि अट्ठू अट्ठू चौंसठ आंसर। अगला सवाल, एम का वह मान ज्ञात कीजिए जिससे ये नंबर तीन से विभाज्य हो जाए। बिल्कुल सिंपल है, छः पाँच ग्यारह, ग्यारह दो तेरह, तेरह तीन पंद्रह, यानी कि एम बराबर क्या हो गया। एक आयताकार बॉक्स का आयतन ज्ञात कीजिए जिसकी विमाएं इतनी है, तो चार तीन बारह दूनी चौबीस आंसर हो गया। एल वी एस सबको ही पता होगा। अगला सवाल दिया गया है, त्रिभुज एम ए एन त्रिभुज सी पी टी एक दूसरे के इस प्रकार सर्वांगसम है कि एंगल एम बराबर पचहत्तर, एन बराबर पैंसठ, ए बराबर चालीस, तो एंगल सी बराबर इतना, तो पी बराबर इतना, तो एक्स माइनस फाइव बाई का मान क्या होगा। देखो दो ट्रायंगल थे, सर्वांगसम मतलब क्या होता है, बिल्कुल हूबहू, मतलब सब कुछ बराबर होगा उसमें। एम ए एन और एक था C P T, C P और टी। एंगल एम कितना है तुम्हारा पचहत्तर है, एंगल एन कितना है पैंसठ है, एंगल ए कितना है चालीस है, यानी कि इसमें भी ये पचहत्तर होगा, ये चालीस होगा, ये पैंसठ होगा।
क्योंकि सर्वांगसम की बात कर रहा है। एंगल सी बराबर एक्स बटे दो, यानी एक्स बटे दो बराबर पचहत्तर हो गया, तो एक्स बराबर डेढ़ सौ हो गया। तो क्या पूछा गया, एंगल पी बराबर, एंगल पी कहाँ पर है भाई, ये दिया चालीस, यानी सिक्स वाई प्लस सोलह बराबर चालीस, यानी सिक्स वाई बराबर दस से छः गया चार बचा, तीन से गया दो, यानी बाई बराबर छः चौक चौबीस हो गया। हमें निकालना क्या था, x minus two y, x की वैल्यू आ गई डेढ़ सौ माइनस फाइव बाई यानी पाँच चौकू बीस, तो आंसर क्या आ गया एक सौ तीस। अगला सवाल, एक कर्मचारी की आय उसके व्यय से तीस परसेंट अधिक है, उसकी आय में दस परसेंट की कमी होती है और उसके व्यय में तीन परसेंट की वृद्धि होती है, तो उसकी बचत में कितने परसेंट की कमी या वृद्धि होगी। देखो व्यय से तीस परसेंट अधिक है, सौ व्यय मान लिया, एक सौ तीस क्या हो गई आय हो गई, तो उसकी बचत कितनी हो गई तीस रुपये हो गई। तो ये देखो बचत और उसकी व्यय का अनुपात क्या होगा, तीन अनुपात दस होगा। अब कह रहा दस परसेंट की कमी हो गई, तो दस परसेंट की आय में क्या हो गई कमी, और कह रहा उसके व्यय में तीन परसेंट की वृद्धि हो गई, व्यय में तीन परसेंट की वृद्धि हो गई। अब बचत का पूछा है, तो देखो इनका अनुपात क्या था व्यय का दस अनुपात तीन था, इनका डिफरेंस किया तो देखो ये प्लस का ये माइनस का डिफरेंस करेंगे तेरह हो जाएगा, यानी तीन बराबर तेरह है तो दस बराबर क्या होगा एक सौ तीस बटे तीन होगा। अब देखो ये दस से बड़ा था तो ये देखो दस से क्या होना चाहिए छोटा होना चाहिए, पहले ही कमी हो रही थी, यानी कमी होने के लिए और पीछे जाना पड़ेगा, यानी कि इन दोनों को जोड़ दो, एक सौ तीस बटे तीन प्लस का दस, दस तिया तीस हो गया, यानी कि एक सौ साठ बटे तीन परसेंट की कमी होगी। पहले देखो काट लो, तीन पंजे पंद्रह, एक बचा तीन तरका नौ, एक बटे तीन परसेंट की कमी होगी। ठीक है, यहाँ देखो अगर नहीं समझ में आया, जैसे मान लो कोई चीज़ थी कमी हो रही तो वो माइनस में होता है, माइनस का वन है, आप इसमें कुछ चीज़ जोड़ोगे ना तभी तो इधर आओगे, दो पे आ गए, फिर जोड़े, फिर तीन पे आ गए, तो इस तरीके से यहाँ चलता है। ठीक है, अगला सवाल, यदि पाँच और एक सौ पच्चीस के बीच मध्यानुपाती एक्स है तथा चार की पावर चार छः की पावर दो के बीच मध्यानुपाती वाई है, तो इसकी वैल्यू बतानी। देखो एक्स बराबर क्या हो जाएगा रूट पाँच गुणे एक सौ पच्चीस, ये पाँच का क्यूब होता है ना, तो उसको क्या लिख सकते हैं पच्चीस, आंसर आ जाएगा एक्स का। यहाँ देखो वाई बराबर चार की पावर चार है, रूट पे जाएगा तो चार की पावर दो रह जाएगा, इधर छः रह जाएगा, यानी कि वाई बराबर क्या हो जाएगा चार चौकू सोलह गुणे छः। रेशियो निकालना, काटने की ज़रूरत है क्या, काटना नहीं पड़ेगा लेकिन कुछ कटेगा भी नहीं, सोलह छक्का छियानवे हो गया। तो यहाँ देखो टू एक्स यानी कि पच्चीस हो गया, अनुपात में बाई यानी छियानवे हो गया, तो पच्चीस अनुपात क्या हो गया अड़तालीस। अगला सवाल, यदि चावल की कीमत में दस परसेंट कम कर दी जाती है तो कोई व्यक्ति ढाई सौ में बाईस के जी अधिक चावल खरीद पा सकता है। तदनुसार चावल की वास्तविक कीमत प्रति के जी कितनी है। देखो दस परसेंट कम कर रहा है तो कितना, बाईस के जी। हम कह रहे हैं हंड्रेड परसेंट कर लेते हैं ना, तो टोटल अमाउंट निकल आएगा कितना था, amount in the sense total quantity, ठीक है, अमाउंट की बात नहीं कर रहा हूँ। तो बाईस बटे दस गुणे क्या हो जाएगा सौ, यानी कि दो सौ बीस के जी की बात हो रही है। लेकिन क्या कह रहा है, कितनी है, मूल पूछी वास्तविक, यानी कि इससे क्या करना पड़ेगा, बाईस घटाना पड़ेगा, बचा कितना एक सौ अट्ठानवे। चलो भाग कर देते हैं ढाई सौ में एक सौ अट्ठानवे से, तो दो ने में अठारह हो गया, ये दो ने में अठारह हो गया, दो एकम दो, दो दूनी चार, दो पंजे दस, यानी कि एक सौ पच्चीस में निन्यानवे से हमें क्या करना पड़ेगा, भाग देना पड़ेगा। तो देखो एक बार जाएगा, पंद्रह से नौ गया छः बचा, यहाँ बचा कितना ग्यारह, ग्यारह से नौ गया दो बचा। पॉइंट लगाएंगे, बिंदी बढ़ाएंगे। ऑप्शन का सहारा लो, देखो सब में दो दो आ रहा है, सब में दो दो आ रहा है, तो दो से तो जाना ही जाना है, यानी कि दो ने में अठारह, दो ने में अठारह एक उन्नीस हो गया, तो दस से आठ गया दो बचा, यहाँ बचा कितना था तुम्हारा पाँच, पाँच और नौ छः पंद्रह होता है। फिर देखो ऑप्शन का सहारा छः चार जीरो दो, सबसे पहले सबसे बड़े से ही चेक करते हैं, छः नौ में चौवन की चार हो गया, हासिल लगा पाँच, छः नौ में चौवन और पाँच उनसठ हो गया, भाग चला जा रहा तो आंसर तो यही हो गया, ठीक है। बाकी अगर आप दूसरे तरीके से भी करते हैं, देखो चावल की कीमत में दस परसेंट कम कर दी जाती है, दस परसेंट का मतलब एक बटे दस, यानी दस की चीज़ होगी नौ, क्या हुई अब मतलब चावल की कीमत, ये हो गई कीमत। तो देखो प्राइस सेम रखा ना ढाई सौ, तो हमें क्या करना पड़ेगा, उनकी जो खपत है ना उसको इस तरह मेंटेन करना पड़ेगा, प्राइस सेम रहे। तो हमने खपत को क्या मान लिया, ये नौ हो गई, ये दस हो गई, तो यहाँ देखो ये नब्बे रहा, ये नब्बे रहा, तो प्राइस हमारे हिसाब से सेम रहा ना, तो क्वांटिटी कितनी हो गई, एक रुपये डिफरेंस हो गया, तो एक की वैल्यू दी थी बाईस के जी। अब हमें क्या करना, पुरानी कीमत बतानी थी, यानी नौ की वैल्यू निकालेंगे तो नौ दूनी अठारह हो गया, नौ दूनी अठारह एक उन्नीस हो गया, एक सौ अट्ठानवे आ गई खपत। अब प्रति के जी निकालनी थी तो ढाई सौ में यहाँ पर भी एक सौ अट्ठानवे से भाग करना पड़ता, ठीक है। अगला सवाल, दो हज़ार सोलह दो हज़ार सत्रह में राज्य ए का कुल उत्पादन, दो हज़ार सोलह और दो हज़ार सत्रह में ए का, ए का इसमें है देखो पचास, इसमें कितना है चालीस, ठीक है। दो हज़ार अठारह और दो हज़ार उन्नीस में राज्य सी का कुल उत्पादन कितना है, दो हज़ार अठारह और उन्नीस में सी का देखो कितना है साठ, और साठ इसमें भी है, तो एक सौ बीस का कितना परसेंट है नब्बे, यही तो पूछा गया है। जीरो से जीरो काट दो, तीन चौकू बारह हो गया, तीन त्रिका नब्बे हो गया, ये पच्चीस हो गया, यानी एक्स बराबर आ गया पचहत्तर परसेंट। अगला सवाल, अपनी यात्रा के दौरान बस अस्सी किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से साठ मिनट तक चलती है, सौ किलोमीटर प्रति घंटा की चाल से नब्बे मिनट तक चलती है और एक निश्चित चाल से चार घंटे तक यात्रा करती है। यदि अपनी दूरी यात्रा सॉरी पूरी यात्रा के दौरान बस की औसत चाल सत्तर किलोमीटर प्रति घंटा है, चार घंटे के दौरान बस की चाल क्या थी? देखो औसत चाल दी गई तो एवरेज स्पीड का फार्मूला होता है total distance upon total time, ठीक है। तो देखो टोटल एवरेज स्पीड क्या दी थी सत्तर, टोटल डिस्टेंस कितनी होगी अस्सी गुणे साठ बटे साठ, घंटे में चेंज कर लिया टाइम को, प्लस सौ किलोमीटर प्रति घंटा सौ था इंटू नब्बे बटे साठ हो गया। अब इसकी चाल निकालनी तो एक्स मान लो चार घंटे, टोटल समय कितना लग रहा है साठ बटे साठ, लिख ले रहा हूँ एग्जैक्टली, वैसे लिख सकते थे काट के भी। तो यहाँ देखो नब्बे बटे साठ प्लस का चार घंटे यहाँ लग रहा है, तो ये चला गया। यहाँ देखो वन हो गया, यहाँ तीन त्रिका नौ, तीन दूनी छः हो गया, यानी कि एल सी एम नीचे क्या हो गया दो हो गया। पहले ये भी काट लो, ये इससे चला गया, तीन त्रिका नौ, तीन दूनी छः हो गया, दो पंजे दस, यानी कि यहाँ पर आ गया डेढ़ सौ, ये अस्सी, यानी कि दो सौ तीस ये हो गया, यानी कि सत्तर बराबर दो सौ तीस प्लस का फोर एक्स हो गया। नीचे देखो दो हो जाएगा, चार दूनी आठ हो जाएगा, आठ तीन ग्यारह दो तेरह बटे दो नीचे हो जाएगा, ये ऊपर चला गया तेरह बटे दो, ये हो गया पैंतीस, यानी तेरह पंजे पैंसठ, तेरह तीन उनतालीस सौ छः पैंतालीस, दो सौ तीस प्लस फोर एक्स। तो यहाँ देखो इधर ऊपर करते हैं तो फोर एक्स बराबर क्या आ गया पाँच, और पाँच से तीन गया दो, चार से दो गया दो, चार से काट दो, चार पंजे बीस, चार संग चौबीस, चार दूनी आठ, चार पंजे बीस, आंसर आ गया। अगला सवाल, एक व्यक्ति की आय और व्यय का अनुपात पाँच अनुपात दो है, वह अपनी आय के कितने प्रतिशत की बचत कर रहा है? देखो आय कितनी है पाँच है और व्यय कितना है दो है, तो बचत कितनी होगी तीन रुपये, यानी कि तीन बटे पाँच गुणे सौ हो गया, पाँच दूनी दस हो गया, बीस तीन साठ हो गया, साठ परसेंट की बचत कर रहा है। अगला सवाल देखो ए माइनस बी बराबर दस, ए बी बराबर चार और इसकी वैल्यू हमें बतानी थी। तो देखो क्या करो, पहले इसका एक बार होल क्यूब कर दो, ए क्यूब माइनस का बी क्यूब माइनस का थ्री ए बी ब्रैकेट में ए माइनस बी बराबर कितना हो जाएगा एक हज़ार। तो ए की जगह ए बी की जगह चार रख दो, ए माइनस बी की जगह दस रख दो, ये क्या हो गया एक सौ बीस। A cube minus B cube बराबर क्या हो गया ग्यारह सौ बीस। इधर आके हमने क्या किया जोड़ दिया। अब क्या देखो ए प्लस बी का होल स्क्वायर चाहिए, इसको क्या लिख सकते हैं ए माइनस बी का होल स्क्वायर प्लस का फोर ए बी लिख सकते हैं, बिल्कुल। दस का स्क्वायर सौ हो गया प्लस चार चौकू सोलह हो गया, यानी कि एक सौ सोलह। तो यहाँ से देखो इसमें आप पुट कर देते हैं ग्यारह सौ बीस प्लस का चार गुणे एक सौ सोलह। ऑप्शन से अगर करते यूनिट डिजिट से तो अभी तक हो गया होता, चार संग चौबीस और चार एकम चार दो छः, चार एकम चार, तो जोड़ दो चार हो गया, छः दो आठ हो गया, चार एक पाँच हो गया, पंद्रह सौ चौरासी आंसर आ गया। अगला सवाल, X cube minus y cube प्राप्त करने के लिए इसमें से क्या घटाना होगा। ठीक है, बिल्कुल सिंपल सवाल था। देखो ये चाहिए हमको और ये चाहिए, ये दोनों चाहिए नहीं। अब देखो क्या कह रहा है, x cube minus y cube चाहिए, माइनस का three x square y plus का थ्री एक्स वाई स्क्वायर, क्या घटाना होगा, यानी कि ये माइनस का है, इधर हमें प्लस का चाहिए, यानी कि ये वाला यहाँ पर आएगा तो ये माइनस का थ्री एक्स स्क्वायर वाई चाहिए, ये प्लस का है, इधर माइनस का चाहिए, यानी कि ये प्लस का हमें रखना पड़ेगा, तो हमें ये नंबर पूरा घटाना पड़ेगा। तो आंसर आ गया। अगला सवाल, x minus one upon x बराबर इतना है तो इसकी वैल्यू निकालनी। देखो सिंपल सा ये सबको पता होगा, अगर a हो और x plus one upon x निकालना हो तो ब्रैकेट में ए स्क्वायर प्लस का फोर हो जाता है। तो ए की वैल्यू क्या है, पंद्रह बटे चार, पंद्रह पंद्रह हम दो सौ पच्चीस बटे सोलह प्लस चार हो गया, यानी कि चार सोलह चौकू चौंसठ, ये हो गया two eighty nine upon sixty. तो ये आंसर क्या आ गया, सत्रह बटे चार। देखो अगर ये देखोगे ये फार्मूला कहाँ से आया तो देख लो, x plus one upon x का होल स्क्वायर बराबर क्या ले सकते हैं, x minus one upon x का होल स्क्वायर प्लस का four a b, four a b मतलब x into one upon x हो गया, ये कैंसिल आउट हो गया, यानी x plus one upon x बराबर क्या आ गया, under root x minus one upon x का होल स्क्वायर प्लस का, यही फार्मूला यहाँ से बन के आ गया। अगला सवाल, सौ अंकों की एक हिंदी परीक्षा में ग्यारह विद्यार्थियों को अठहत्तर अंक प्राप्त हुए, सात विद्यार्थियों को अस्सी अंक प्राप्त हुए, पांच विद्यार्थियों को बयासी अंक प्राप्त हुए, दो विद्यार्थियों को छियासी अंक प्राप्त हुए। हिंदी में औसत अंक कितने मिले? देखो सिंपल सा था, ग्यारह को अठहत्तर मिले, सात को अस्सी मिले, पाँच को बयासी मिले और दो को छियासी मिले। ऑप्शन देखो सबसे सरल क्या है, अस्सी, एवरेज मान लो अस्सी, माइनस का दो हो गया, यानी ग्यारह लोगों में कितना कम रहा होगा, बाईस कम रहा होगा, ये जीरो हो गया, ये कितना ज़्यादा है, दो ज़्यादा है, गुणे पाँच लोगों में दस ज़्यादा रहा होगा, ये देखो छः ज़्यादा है, यानी कि दो लोगों में बारह ज़्यादा रहा होगा, ये बाईस हो गया किसका, प्लस का, ये दोनों कैंसिल आउट हो गए, यानी कि एवरेज क्या रहा होगा, अस्सी। अगला सवाल, चार सेंटीमीटर त्रिज्या और तीस डिग्री कोण वाले एक वृत्तखंड की त्रिज्या का क्षेत्रफल क्या होगा। देखो वृत्तखंड की त्रिज्या जो एरिया मतलब क्षेत्रफल होता है उसका फार्मूला होता है पाई आर स्क्वायर थीटा बटे तीन सौ साठ। पाई की वैल्यू बाईस बटे सात, आर की वैल्यू है चार गुणे चार, थीटा की वैल्यू है तीस बटे क्या है तीन सौ साठ। काट दो, तीन एकम तीन, तीन दूनी छः हो गया, चार तीन बारह हो गया और बाईस चौक अट्ठासी बटे इक्कीस हो गया, इक्कीस चौक चौरासी हो गया, चार बचा तो इक्कीस दूनी बयालीस तो जाना नहीं, इक्कीस एकम इक्कीस, यानी चार दशमलव एक नौ स्क्वायर सेंटीमीटर। अगला सवाल, देखो सिंपल सा मान रखना था और कुछ नहीं। चार गुणे, देखो साइन स्क्वायर तीस कॉस स्क्वायर साठ बराबर होता है, बिल्कुल होता है। कैसे होता है, जैसे साइन स्क्वायर तीस की वैल्यू एक बटे दो है, चार हो गया, कॉस स्क्वायर साठ की वैल्यू एक बटे दो, एक बटे चार हो गया, बराबर हो गया ना। ये वन हो गया बटे में टू, साइन साठ की वैल्यू कितनी होती है रूट थ्री बाई टू और कॉस तीस की value root three by two, minus का वन हो गया। ये चार से चार कैंसिल आउट हो गया, कैंसिल आउट हो गया। तो यहाँ से देखो ऊपर एल सी एम क्या आ गया चार, तो चार प्लस एक माइनस का चार हो गया, चार से चार कैंसिल आउट हो जाएगा। नीचे देखो दो से दो कैंसिल आउट, ये तीन हो गया, तीन माइनस दो बटे दो, ऊपर यहाँ क्या बचा एक बटे दो, तो दो दूनी चार, आंसर क्या आ गया एक बटे दो। अगला सवाल, एक कार्यालय में अस्सी परसेंट कर्मचारी पुरुष है जबकि बीस परसेंट महिलाएं हैं। पुरुषों की औसत आयु तीस है और महिलाओं की औसत आयु चालीस है। उस कार्यालय में सभी कर्मचारियों की औसत आयु क्या है? देखो अस्सी परसेंट पुरुष है और महिलाएं बीस हैं, बीस से कम बीस, बीस चौकू अस्सी, तो देखो पुरुषों का तीस था, चालीस था और रेशियो चार अनुपात एक था। तो यहाँ पर कहीं एवरेज रहा होगा, ये रेशियो रिवर्स हो जाता है, यानी कि टोटल रेशियो जोड़ेंगे तो पाँच और इसमें डिफरेंस दस का, यानी पाँच बराबर दस है तो एक बराबर दो आ जाएगा, चार बराबर आठ आ जाएगा। तो या तो इसमें दो जोड़ दो तो बत्तीस आ जाएगा, इसमें से आठ घटा दो तो बत्तीस आ जाएगा। आंसर क्या है बत्तीस। अगला सवाल, यदि कॉस थीटा बराबर पाँच बटे तेरह, देखो तुरंत ट्रायंगल बना लिया करो, ये थीटा हो गया, ये पाँच हो गया, ये तेरह हो गया, ये बारह हो गया, कॉट थीटा कितना हो जाएगा पाँच बटे बारह। अगला सवाल, मोहन अपने क्रय मूल्य पर फल बेचता है लेकिन एक के जी के स्थान पर आठ सौ पचास ग्राम वजन का उपयोग करता है, उसका लाभ प्रतिशत क्या है? देखो एक हज़ार ग्राम का मूल्य मान लो कि एक हज़ार रुपये था, एक हज़ार रुपये था, लेकिन वो क्या कर रहा है आठ सौ पचास ग्राम चीज़ दे रहा है, तो वो अपने पास से चीज़ कितने की दे रहा है आठ सौ पचास रुपये की, लेकिन ग्राहक से ले कितने रहा है एक हज़ार रुपये, ग्राहक के चूना लगा रहा है तो कितने का फ़ायदा ले रहा है डेढ़ सौ रुपये का, किस पे आठ सौ पचास पे, गुणे क्या हो गया सौ, जीरो से जीरो पाँच तीन पंद्रह हो गया, सत्रह हो गया, यानी कि तीन सौ बटे सत्रह हो गया। तो सत्रह दूनी चौंतीस तो हो नहीं सकता, सत्रह एकम सत्रह, तेरह बचा है, सत्रह आठ एक सौ छत्तीस होता है, सत्रह सत्ते एक सौ उन्नीस, यानी कि सत्रह से ग्यारह बटे सत्रह परसेंट आंसर आ जाएगा। अगला सवाल, एक दुकानदार छत्तीस सौ के अंकित मूल्य वाली घड़ी की बिक्री को निम्नलिखित में से दो छूट पेश करता है। एक छूट ये हो गई, एक ये हो गई, कह रहा है कि अंतर क्या है। देखो सिंपल सा अंतर क्या होगा, देखो पंद्रह इसमें है, बीस दस तीस हो गया, यानी कि ये देखो कैसे रहा होगा अंतर, पंद्रह प्लस पंद्रह माइनस का पंद्रह गुणे पंद्रह बटे सौ, ये एकल छूट आ गई। ये देखते ही ये चीज़ निकलनी चाहिए, मतलब ये लिखना ना पड़े तब तो ठीक है प्रैक्टिस, नहीं तो भैया कोई ना कोई दिक्कत है, समस्या है। तो देखो ये दोनों तीस हो रहा है, ये तो कैंसिल आउट हो गया, इनका केवल डिफरेंस हमें देखना था। तो पंद्रह पंद्रह में दो सौ पच्चीस हो गया, यहाँ देखो कितना हो गया जीरो जीरो दो हो गया, यानी डिफरेंस कितना आ गया पॉइंट टू फाइव परसेंट। मैं यही तो निकालना था, छत्तीस सौ का पॉइंट टू फाइव परसेंट।
ये दो जीरो चले गए, पच्चीस छक्का डेढ़ सौ हो गया, हासिल लगा पंद्रह, पच्चीस तीन पचहत्तर, पंद्रह नब्बे, ये ये हटाएंगे तो दो जीरो चले जाएंगे, नौ आंसर आ गया। अगला सवाल, सभी वर्गों के छात्रों की न्यूनतम संख्या किस भाग में? देखो न्यूनतम संख्या निकालनी है, जोड़ के तो निकाल लोगे, ऑब्जर्वेशन ऑब्जर्वेशन करके देख लेते कितने दिए थे, पाँच दिए थे, ऑप्शन कितने हैं, चार हैं, हमें ई वाले से तो कोई मतलब नहीं है, ठीक है। तो देखो इसमें कितना है, चार सौ है, साढ़े सात सौ है और साढ़े तीन सौ ढाई सौ है, इससे ज़्यादा इसमें है, इससे कितना पचास का डिफरेंस है, इसमें देखो पचास का पचास ज़्यादा है, इसमें पचास कम था, ये तो बराबर हो गया, इसमें इससे ज़्यादा हो गया, यानी कि बी में तो ज़्यादा है। इसमें देखो पचास का डिफरेंस, इसमें पचास का कम है, ठीक है, इसमें कम है, और इसमें देखो पचास ज़्यादा है, इसमें देखो आठ यानी तीस, यानी कि लगभग एक सौ तीस ज़्यादा हो जाएगा, तो ज़्यादा किस में हो रहा है, इसमें सी में ज़्यादा हो रहा है, तो फिर यहाँ से तो कोई मतलब नहीं है, ए में फिर कम हो गया। इसी तरीके से डी में भी देख लो, डी में ऑलरेडी दिख रहा है पाँच पाँच सौ के दिए ना, तो ए में सबसे कम हो गए। अगला सवाल देखो, ये नंबर है बहत्तर से विभाज्य है, टू पी प्लस क्यू के मान बताना। देखो नंबर क्या था, सात पाँच छः पाँच तीन चार पी फाइव सेवन क्यू। तो देखो बहत्तर को क्या ले सकते हैं, आठ गुणे नौ कर लो, तो आठ से पहले डिवाइड कर दो, आठ सत्ते छप्पन हो गया, एक बचा यानी कि आठ दूनी सोलह, क्यू की वैल्यू आ गई छः। तो देखो सात पाँच बारह, बारह तीन पंद्रह, पंद्रह और पाँच बीस, बीस और पाँच पच्चीस, पच्चीस और चार उनतीस, उनतीस और छः पैंतीस, पैंतीस और सात बयालीस, बयालीस और छः अड़तालीस। अब देखो नौ पन्ना पैंतालीस, नौ छक्का चौवन होता है, यानी कि इसमें छः जोड़ दे नौ से हो जाएगा, पी की जगह छः सिक्स रख दो, छः दूनी बारह प्लस छः अठारह आंसर आ गया। बाकी आप लोग ऐसे भी कर दो, जैसे पाँच चार नौ है इसको काट दो, छः तीन नौ है इसको काट दो, फिर क्या बचा पाँच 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 दस, दस सात सत्रह, सत्रह और सात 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 चौदह, चौबीस हो गया, चौबीस और कितना चौबीस छः तीस, तीस में छः और जोड़ दो छत्तीस, नौ से कटता है ना, तो जैसा जिसकी सुविधा लगे वैसा कर सकते हैं। अगला सवाल, एक शहर की जनसंख्या में सालाना बीस परसेंट की वृद्धि हो रही है, इसकी वर्तमान जनसंख्या इतनी है, तो दो वर्ष बाद जनसंख्या कितनी होगी? बीस परसेंट मतलब एक बटे पाँच, यानी कि पाँच की चीज़ हो गई छः, दो वर्ष की कह रहा है तो पच्चीस छत्तीस, पच्चीस की वैल्यू है पंद्रह हज़ार, एक दो तीन, तो क्या गुना हो रहा है डेढ़ सौ यानी छः सौ गुना, इसका भी छः सौ गुना कर दें छत्तीस यानी छः का क्यूब हो रहा है, सिंपल दिख रहा है ना, दो सौ सोलह और दो जीरो। अगला सवाल देखो, पाई चार्ट दिया गया है, बोला गया केवल एल आई सी तथा यात्रा पर हुए व्यय के पश्चात शेष कुल व्यय आय के ज्ञात कीजिए। देखो कुल आय थी साठ हजार, अब कह रहा है L I C, L I C कहाँ है, आठ है, और यात्रा इस पर खर्च हुए जो बचा है वो बताना है, यानी चौदह आठ कितना होता है, बाईस होता है। सौ में से अगर बाईस घटाएंगे तो बचेगा अठहत्तर, यानी हमें अठहत्तर परसेंट की वैल्यू बतानी थी और कुछ नहीं था। दो जीरो चले गए, दो जीरो लगा दो, छः अट्ठे अड़तालीस और छः सत्ते बयालीस और चार छियालीस, यानी छियालीस हज़ार आठ सौ आंसर हो गया। अगला सवाल चलिए देखिए, चार अगस्त की शिफ्ट टू ग्रेजुएट लेवल हमने कंप्लीट कर लिए है, अब कोई भी पेपर नहीं बचा है इसका। ठीक है, आपको कैसा लगा ये हमको ज़रूर बताइएगा, सारे पेपर देख लीजिएगा, उसके बाद कमेंट सेक्शन में आप बताइएगा कि पेपर की जो सोल्यूशन सीरीज चल रही है कैसी लग रही है, मज़ा आ रहा है कि नहीं आ रहा है। बाकी आप लोगों की पढ़ाई अच्छी चल रही होगी मैं ऐसा करता हूँ। चलिए फिर मिलता हूँ अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।